नमस्कार, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है Pharma Traino पे और मैं हूँ Pankaj Bhardwaj. आज के इस वीडियो में मैं चर्चा करने वाला हूँ मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जॉब को प्रोफेशन के रूप में क्यों चुनना चाहिए। दोस्तों, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जॉब से रिलेटेड हमारे पास जो भी क्वायरीज आती हैं उसको हम एड्रेस करने के लिए हर बार तैयार रहते हैं। तो आज हमारे लिए सबसे बड़ा क्वेश्चन हमारे व्यूअर्स के द्वारा आया था कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जॉब को प्रोफेशन के रूप में क्यों चुनना चाहिए। तो दोस्तों, इसको बहुत ही अच्छे तरीके से समझाने के लिए मैंने कुछ पॉइंट्स लेकर के आपके बीच प्रस्तुत हूँ। तो इस वीडियो को पूरा देखिए और समझिए कि एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का जॉब करना प्रोफेशन के रूप में चुनना क्यों आवश्यक है। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, एक मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का जॉब बहुत ही चैलेंज भरा होता है और इस जॉब को करने के लिए आपके अंदर दृढ़ इच्छा शक्ति होनी चाहिए। बिना इससे आप मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव की जॉब को नहीं कर पाएंगे। दोस्तों, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जॉब का जो पहला मूल पॉइंट है, यहाँ क्यों करना चाहिए, इसके लिए मैं पहला मूल पॉइंट पे आता हूँ। यहाँ पे आपको अपने से कहीं अधिक ज्ञानी लोगों के सामने अपने प्रोडक्ट को सेल करना है। तो सबसे पहला जो बेसिक पॉइंट है वो ये है कि आपको अपने से ज़्यादा ज्ञानी डॉक्टर्स के, हेल्थ केयर प्रोफेशनल के साथ अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी के बारे में बताना है, प्रोडक्ट की टेक्निक्स के बारे में बताना है। आपको अपने प्रोडक्ट्स के बारे में अपने से कहीं ज़्यादा नॉलेज वाले इंसान के सामने अपने प्रोडक्ट की सेलिंग करनी है। तो ये एक पहला ऑप्शन है और एक पहला पॉइंट जो मैं बता रहा हूँ जिसके कारण मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का जॉब करना एक प्रोफेशन के रूप में चुना जा सकता है। क्यों चुना जाएगा, इसके लिए भी बताऊं कि यहाँ जब आप अपने से ज़्यादा नॉलेज वाले इंसान के पास जाएंगे तो यहाँ आपको अपने आप को बहुत ज़्यादा प्रिपेयर करने के मौके मिलेंगे, बहुत ज़्यादा सीखने के मौके मिलेंगे, जिससे आपके अंदर बहुत नई चीज़ों को जानने की इच्छा प्रबल होती जाएगी। दूसरा पॉइंट मैंने रखा है यहाँ पे पर्सनालिटी में निखार लाना सिखाया जाता है, पर्सनालिटी में निखार आती है। जब भी आप सेल्स जॉब में होते हैं तो वहाँ पे आप अपनी पर्सनालिटी को धीरे-धीरे इम्प्रूव करते हैं। नेड-, मेडिकल सेल्स की बात करता हूँ अगर, तो मेडिकल सेल्स में पर्सनालिटी इम्प्रूव करना तो काफ़ी आवश्यक होता है। और मेडिकल सेल्स में जब आप होते हैं तो आपको अपनी पर्सनालिटी इम्प्रूव करने के बहुत सारे मौके मिलते हैं और यहाँ पे आप अपने आप को बहुत ही अच्छा दिखा सकते हैं। तीसरी बात करूं तो ये जो मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का फील्ड है या मेडिकल सेल्स का फील्ड है, इसमें unlimited times of career growth है। यहाँ आप मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव से मैनेजर्स, फिर सीनियर मैनेजर्स, फिर ब्रांड प्रमोटर, ब्रांड मैनेजर करते करते बहुत ही ज़्यादा ग्रोथ, बहुत ही स्टेप लेवलर्स हैं जो आपको आगे की तरफ आगे की तरफ लेके जाते रहते हैं। तो ये तीसरा पॉइंट है कि यहाँ पे अनलिमिटेड करियर ग्रोथ के ऑप्शंस हैं। चौथे पॉइंट की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे क्या है, मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जब भी सेल्स के लिए मार्केट में निकलता है तो बहुत ही अलग-अलग एरियाज़ को एक्सप्लोर करता है, अलग-अलग एरियाज़ के बारे में अनुभव रखना शुरू कर देता है। इसके साथ ही साथ वो बहुत से नए लोगों से मिलता है और उनके विचारों को जानने का प्रयत्न करता रहता है। तो इसलिए भी मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव आपका जो जॉब रोल है, जो प्रोफेशन है, वो आपको और भी मौके देते हैं नए लोगों से मिलने के लिए, नए जगहों को जानने के लिए। और पांचवा जो मुख्य पॉइंट है वो क्या है कि मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव का जॉब करना इसलिए आवश्यक है, प्रोफेशन के रूप में अपनाना इसलिए आवश्यक है, आप कर सकते हैं क्योंकि ये इंडस्ट्री कभी भी डिग्रोथ के तरफ ना नहीं जाती है, यानी यहाँ डिग्रोथ ना के बराबर है और ये आपको हमेशा पॉजिटिविटी के तरफ ले जाने में आपको हेल्प करेगा। सो फ्रेंड्स, ये पॉइंट्स थे और इन्हीं पॉइंट्स के कारण मेडिकल रिप्रेजेंटेटिव जॉब को प्रोफेशन के रूप में लाया जा सकता है। आप इसको अपने प्रोफेशन के रूप में चुन सकते हैं। वीडियो से रिलेटेड अगर आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट सेक्शन में अपनी क्वेरीज पुटअप करिए, हम आपको हेल्प करेंगे और ज़्यादा क्लैरिटी के।